वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? मैं राजकुमार यदुवंशी आप सभी के द्वारा पूछे गए कुछ महत्वपूर्ण सवालों के जवाब लेकर के उपस्थित हूँ। इस वीडियो को पूरा देखिएगा और समझने की कोशिश करिएगा। जैसा कि आप सभी का इंटरेस्ट जो है वो चुनाव में ज़्यादा होता है और इस समय चुनाव का समय भी आ गया है, तो आज हम आपको दिखाएंगे भारत के कौन-कौन से राज्य में लोकसभा की कितनी सीटें हैं, यानी कि जो आपके सांसद बन करके दिल्ली तक पहुंचते हैं किस राज्य से कितने होते हैं, तो इनके बारे में हम बात करेंगे। आपकी ये सुप्रसिद्ध वेबसाइट विकिपीडिया के माध्यम से हम आपको दिखा रहे हैं, जिसका सोर्स है इंटरनेट। देखिए, पूरा देखिएगा। सबसे पहले बात आती है आपके उत्तर प्रदेश की, क्योंकि उत्तर प्रदेश ही भारत का एकमात्र ऐसा राज्य है जहां पर सबसे ज़्यादा सीटें हैं और ये सीटें 80 हैं, जिसमें हम आपको दिखाएंगे कि वो किस वर्ग के लिए कितनी लगभग में जो आरक्षित हैं। जैसे कि सामान्य वर्ग की तिरसठ सीटें हैं, अनुसूचित जाति की सत्रह, अनुसूचित जनजाति की ये किरमन लिखा है भाई, इसका मुझे मतलब नहीं मालूम है, जो मालूम है मैं उतना ही आपको बताऊंगा। दूसरा राज्य है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कुल अड़तालीस सीटें हैं, यानी कि यूपी के बाद सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें जो हैं वो आपके महाराष्ट्र में हैं, जिसमें सामान्य वर्ग की जो है उनतालीस सीटें हैं, अनुसूचित जाति की पाँच सीटें और अनुसूचित जनजाति की जो है वो चार सीटें हैं। तीसरे नंबर पर आपका आता है वो आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा पच्चीस लोकसभा की सीटें हैं, यानी कि कुल पच्चीस सांसद चुन करके आपके दिल्ली तक आते हैं, और जिसमें सामान्य वर्ग की बीस, अनुसूचित जाति की फोर और जनजाति की यानी कि अनुसूचित जनजाति की चार, जिसे एस सी या एस टी बोलते हैं ना। नंबर चौथा ये राज्य है पश्चिम बंगाल, यहाँ पर चार होगा। यहाँ पर कुल बयालीस लोकसभा की सीटें हैं, जिसमें तीस सामान्य वर्ग की हैं और अनुसूचित जाति की जो है दस और अनुसूचित जनजाति की दो। बिहार में लोकसभा की चालीस सीटें हैं। बस केवल आपको सीटों से विशेष मतलब होता है, ये आप लोग समझ लीजिएगा। बगल में जिसको कोई पूछना होगा तो पूछ सकते हैं कि किस कैटेगरी में कितनी आती हैं। उसके बाद नंबर पाँचवा के बाद छठवां पे आता है तमिलनाडु। तमिलनाडु जो है भारत का एक ऐसा राज्य है जहां पर छठवें नंबर पर सबसे ज़्यादा लोकसभा की सीटें हैं, उनतालीस हैं। सातवां नंबर पर है आपका मध्य प्रदेश, जहां पर उनतीस सीटें हैं। इसी तरह से कर्नाटक में लोकसभा की कुल अट्ठाईस सीटें हैं। और अगर बात करें आपके माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी के गृह क्षेत्र गुजरात की, तो वहाँ पर लोकसभा की कुल छब्बीस सीटें हैं। और इसी तरह आगे बढ़ें तो राजस्थान में लोकसभा की कुल पच्चीस सीटें हैं। ओडिशा के पास लोकसभा की कुल सीटें इक्कीस यानी कि ट्वेंटी वन। और फिर वैसे बढ़ते चलें थोड़ा तराई क्षेत्र की तरफ तो केरल में जो है वो ट्वेंटी लोकसभा की सीटें हैं। और आपका जो नया राज्य बना हुआ है तेलंगाना, तेलंगाना में आपके लोकसभा की सीटें जो हैं सत्रह हैं। आसाम में चौदह सीटें हैं। और इसी तरह से झारखंड में भी चौदह सीटें हैं। आप जानते हैं झारखंड ये किस राज्य से अलग हुआ है, कमेंट करिएगा। सबसे ज़्यादा यूपी में सीटें हैं और इसलिए सबसे बड़ा घमासान यूपी में होता है। पूरे भारत देश की नज़र जो है यूपी पे होती है।
उसके बाद है पंजाब। पंजाब में कुल लोकसभा की सीटें तेरह हैं। कुछ हमारे प्रिय मित्र जो पढ़ाई लिखाई करने वाले जुड़े हुए हैं, उन लोगों को बहुत बुरा लग रहा होगा कि भाई ये राजनीति की बात हो रही है। तो मित्रों, मैं राजनीति की बात बिल्कुल नहीं कर रहा हूँ। करंट अफेयर या जनरल नॉलेज के तहत आपकी हर एक परीक्षाओं में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। कौन कहाँ जीता है इससे मतलब नहीं होता है, लेकिन लोकसभा की कितनी सीटें हैं या फिर विधानसभा की कितनी सीटें हैं, कितना मतलब उसमें जिला है, कितना राज्य है, राजधानी, ये सामान्य ज्ञान के अंतर्गत ये सब आते हैं, तो आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है ना। ये मत सोचिएगा यहाँ पर कोई राजनीति की बात नहीं हो रही है, किसी पार्टी या किसी के सपोर्ट में इसमें कुछ भी नहीं है वीडियो में, ठीक है ना। इसी तरह आगे चलें तो जो राज्य है छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में कुल लोकसभा की ग्यारह सीटें हैं। हरियाणा राज्य में लोकसभा की दस सीटें हैं। और अगर दिल्ली की बात करें आपके केंद्र शासित प्रदेश, तो दिल्ली में कुल सात सीटें हैं। और <clears throat> जम्मू और कश्मीर, जम्मू कश्मीर का तो अपना संविधान, अपना नियम कानून सब कुछ अलग है, लेकिन फिर भी जम्मू कश्मीर में भी लोकसभा की छः सीटें हैं। आप जानते हैं जम्मू कश्मीर का तिरंगा भी अलग है। जम्मू कश्मीर में तिरंगे का अपमान अपराध नहीं माना जाता है। आप इसे धारा तीन सौ सत्तर में देख सकते हैं और धारा पैंतीस ए में देख सकते हैं, ठीक है। उत्तराखंड, उत्तराखंड में कुल पाँच सीटें हैं। इसी तरह से हिमाचल प्रदेश में जो है लोकसभा की कुल चार सीटें हैं। आपको और भी बता दूं, यहाँ पर इंटरेस्टेड पॉइंट है जम्मू कश्मीर के बारे में। जम्मू कश्मीर में कभी भी राष्ट्रपति शासन लागू नहीं होता है। आपके माननीय सुप्रीम कोर्ट का आदेश जम्मू कश्मीर के लिए मान्य नहीं होता है। ये सब सच है, आप ढूंढ सकते हैं। धारा तीन सौ सत्तर और पैंतीस ए के अंतर्गत ये सभी निहित हैं। अगला अगर बात करें हिमाचल प्रदेश, तो आपने देख लिया यहाँ पर चार सीटें हैं। इसी तरह से आपका जो राज्य है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश में लोकसभा की मात्र दो सीटें हैं और दो ही सीटें आपके और भी जगह हैं। वो कौन सी हैं? गोवा, त्रिपुरा, मणिपुर, मेघालय, यहाँ कुल दो दो सीटें हैं, बस दो सीटें। इसके बाद अगर बात करें तो केंद्र शासित प्रदेश अंडमान और निकोबार में लोकसभा की एक सीट है और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ में भी मात्र एक सीटें हैं। दमन और दीव में भी मात्र एक सीट है। दादर और नगर हवेली में भी लोकसभा की एक सीट है। इसी तरह से बात करें तो नागालैंड में भी एक सीट है, पांडिचेरी में भी एक ही सीट है और मिजोरम, लक्षद्वीप और सिक्किम में इन सभी राज्यों में मात्र एक एक सीटें हैं लोकसभा की। मतलब यहाँ से कुल एक ही सांसद चुने जाते हैं। आप देख रहे होंगे कुल जो लोकसभा की सीटें हैं वो कितना है? पाँच सौ तिरालीस। कितना है? पाँच सौ तिरालीस। ठीक है, समझ गए ना? अगर किसी को कोई कन्फ्यूजन है तो आप निसंकोच पूछ सकते हैं। जी बिल्कुल, पाँच सौ तिरालीस हैं भी कितने हैं? जी बिल्कुल सही है, पाँच सौ तिरालीस हैं। पाँच सौ तिरालीस में से अब मैं आपको यहाँ पर बंटवारा करके दिखा देता हूँ जो हिसाब से यहाँ डिवाइड किया गया है। टोटल पाँच सौ तिरालीस हैं, जिसमें से जनरल के लिए चार सौ बारह सीट है, अनुसूचित जाति के लिए चौरासी है, अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस सीटें हैं। इंडिया आपका है प्यारा देश।
तो उम्मीद करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। तो इस वीडियो को अपने मित्रों में भी शेयर कर दीजिएगा, जिससे कि आपके दोस्तों को भी पता चल सके। और हाल ही में आपके चुनाव की घोषणा हो चुकी है यूपी में, तो आप लोग भी एक बात ध्यान दें, जितने भी मित्र हमारे हैं जुड़े इसमें, वोट अवश्य करें। देखिए, मैं यहाँ पर राजनीति से प्रेरित नहीं, किसी को भी वोट दें जो आपके पसंद का हो, जो आपको लगता हो कि भारत का विकास कर सकता है, तरक्की कर सकता है, उन्नति कर सकता है, आप उसको जिताएं, लेकिन वोट अवश्य करें। क्यों? क्योंकि मान लेते हैं पंद्रह वोटर हैं, ध्यान से देखिएगा, अगर आप भारतीय नागरिक हैं तो ये आपका अपना कर्तव्य होता है और जिम्मेदारी भी होती है। अगर पंद्रह वोटर हैं, पंद्रह में से पाँच लोगों ने वोट दिया और इन पाँच में से दो लोगों ने सही चुनाव किया, मतलब दो लोगों ने सही लोगों को वोट दिया जो सही थे, बाकी के तीन लोगों ने ऐसे भ्रष्ट लोगों को वोट दे दिया जो गड़बड़ थे। अब बताइए कौन जीतेगा? जो गड़बड़ लोग हैं वो जीत जाएंगे, वो अपनी राजनीति बना लेंगे, लेकिन जो बाकी के दस लोगों ने वोट नहीं दिया, क्या वो बहुत चालाक हैं? वो महामूर्ख हैं, उन्हीं की वजह से देश तबाह हो रहा है। तो इसलिए वोट करें, अवश्य करें और कोशिश करें कि हंड्रेड परसेंट वोटिंग होनी चाहिए। अगर हंड्रेड परसेंट नहीं होती है तो नाइन्टी परसेंट तो जाना ही चाहिए। आप लोग पढ़े लिखे हैं तो शिक्षित समाज का कुछ कर्तव्य होता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को अपने दोस्तों में अवश्य शेयर करिएगा। इन्हीं उम्मीदों के साथ फिर से हम मिलेंगे आपके अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।